Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास टेंथ हिंदी की वर्कशीट नंबर 77 यानी कार्यपत्रक संख्या सतहत्तर को। आज की इस वर्कशीट में हम व्याकरण में रस तथा वाच्य से संबंधित कुछ वाक्य दिए गए जिनसे हम अभ्यास करने वाले हैं, यानी रस और वाच्य उनको थोड़ा और समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस आसान सी वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यह हमारी वर्कशीट नंबर 77 यानी कार्यपत्रक संख्या सतहत्तर रहेगा। हमारा सब्जेक्ट विषय हिंदी है, जिसमें व्यवहारिक व्याकरण है उसका अभ्यास करने वाले हैं। आज के दिनांक रहेगी 25 जनवरी 2021। इस कार्यपत्रक में हम व्यवहारिक व्याकरण का अभ्यास करेंगे। आप अभी तक कई व्याकरणिक बिंदुएं हैं जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं, अभ्यास कर चुके हैं। काफ़ी सारी वर्कशीट हमारी ऐसी भी आई है जिसमें हमने रस का या वाच्य का है उनका अभ्यास किया है। आज हम इस वर्कशीट में भी रस और वाच्य उसका थोड़ा अभ्यास करेंगे और थोड़ा और ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ इससे ये भी समझेंगे कि हमने कितना समझा था पिछली बार। हमें यहाँ पर पहला जो प्रश्न दिया गया, रिक्त स्थान दिया गया, रिक्त स्थान को रसराज कहा जाता है। हमें बताना है कि किसको रसराज कहा जाता है। चार ऑप्शन दिए गए, श्रृंगार रस, हास्य रस, वीर रस और वात्सल्य रस। इसमें रसों का राजा किसे कहा जाता है यह हमें बताना है। तो हमारा आंसर रहेगा क, श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया, शांत रस का स्थायी भाव क्या है। तो यहां पे चार ऑप्शन दिए गए, हास परिहास, रति, निर्वेद और घृणा। इनमें से कोई एक शांत रस का स्थायी भाव है और हमें वो सही जो ऑप्शन है उसको हमें सेलेक्ट करना है, चूज करना है। तो हमारा आंसर रहेगा ग, निर्वेद है वो शांत रस का स्थायी भाव होता है। उसके बाद तीसरे वाक्य की तरफ बढ़ेंगे। तीसरा जो वाक्य है हमें, बाल्य स्नेह वर्णन किस रस में होता है। बाल स्नेह वर्णन किस रस में होता है। जो बालक है होते हैं उनकी क्रियाओं का, उनकी क्रीड़ाओं का वर्णन होता है, वो किस रस में आता है ये हमें बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए, शांत रस, वात्सल्य रस, श्रृंगार रस और भक्ति रस। हमारा उत्तर जो रहेगा वो है ख, वात्सल्य रस में आता है बाल स्नेह वर्णन। उसके बाद चौथा जो प्रश्न दिया गया, बाल दशा मुख निरखी जसोदा पुनी पुनी बंद बुलावती, अंचरा तरके ढंकी सूर के प्रभु को दूध पियावती। यहाँ पे बाल जो श्री कृष्ण है उनकी क्रीड़ाओं का वर्णन किया गया है। यहाँ पे यशोदा माता है जो उनकी क्रीड़ाओं को देख करके आनंदित महसूस हो रही है, उन्हें खुशी महसूस हो रही है। तो यहाँ पर हमने पिछले तीसरे में भी किया था कि बाल स्नेह का वर्णन किस में आएगा, वात्सल्य रस में आएगा। तो यहाँ पर भी हमारा उत्तर रहेगा घ रहेगा, वात्सल्य रस। उसके बाद हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन है इसमें हमें कुछ वाक्य दिए गए हैं, वो वाक्य दिए गए हैं वाच्य परिवर्तन से परिवर्तन से संबंधित है। पहला जो वाक्य दिया गया, सूर्योदय होने पर सभी पक्षी बोलने लगे। यहां पर वाच्य की हमें पहचान करनी है कि सूर्योदय होने पर सभी पक्षी बोलने लगे, तो यहां पर कर्तृवाच्य होगा। पक्षी बोलने लगे यानी कि पक्षी वो कार्य करें, यानी कि यहां पर कर्तृवाच्य कौन सा होता है, जहां पर कर्ता प्रधान होता है वहां पे होता है कर्तृवाच्य। तो यहाँ पे पक्षी है वो प्रधान है। उसके बाद दूसरा है, सोहन से चला नहीं जाता, सोहन से चला नहीं जाता, तो यहाँ पर चला नहीं जाता, यहाँ पर भाववाच्य प्रधान है। क्या है यहाँ पे? भावना प्रधान है, तो यहाँ पे भाववाच्य रहेगा। उसके बाद तीसरा जो हमें वाक्य दिया गया, आज हमें गणित पढ़ाया गया, आज हमें गणित पढ़ाया गया, यहाँ पे कर्म की प्रधानता है, पढ़ाया गया, तो यहाँ पे कर्मवाच्य रहेगा। उसके बाद चौथा जो वाक्य दिया गया, बुढ़ापा अपने आप में एक रोग है, यहाँ पे बुढ़ापा और रोग की बात की गई, दोनों ही भाव है, तो यहाँ पर ग हमारा उत्तर रहेगा, यानी भाववाच्य। तो पहले में हमारा रहेगा, दोबारा से हम देखते हैं, पहला कर्तृवाच्य है, दूसरा जो सोहन से चला नहीं जाता भाववाच्य है, तीसरा आज हमें गणित पढ़ाया गया, यहाँ पे कर्मवाच्य है, और चौथा है बुढ़ापा अपने आप में एक रोग है, तो यहाँ पर भाववाच्य है। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को अगर अभी आपने नहीं किया अभी तक तो इसको करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, जिसकी आईडी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, लिंक भी दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हो, आपके कोई क्वेश्चन है, डाउट्स है तो वो वहाँ पर लिए जा सके, क्योंकि टेंथ क्लास है, बोर्ड की क्लास है, तो काफ़ी सारे डाउट्स आएंगे, क्वेश्चंस आएंगे, तो गाइडेंस की कई बार ज़रूरत होती है। कई बार ऐसा भी लगता है कि कॉन्फिडेंस नहीं होता क्या ये सही है, तो हम कंफर्मेशन चाहते हैं टीचर से, तो आप इसके लिए टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम पे मेरे साथ जुड़ सकते हो। Thank you, bye bye, have a nice day.